हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में एक रिले स्विच लाया हूँ। ये 12 वोल्ट 25 एम्पेयर का हैवी रिले है, जिसका उपयोग हम लोग 5 के बी स्टेबलाइजर में करते हैं और मोस्टली इसका उपयोग 5 के वी में ही किया जाता है। ये वन वे रिले स्विच है जिसमें सिंगल पोल होती है और इसमें एक कॉमन, एक एन ओ, एक एन सी और एक टी वन टी टू होती है। और इसका उपयोग दोस्तों मैनुअल और मैनुअल स्टेबलाइज़र और ऑटोमेटिक स्टेबलाइज़र दोनों में किया जाता है, ऐसा नहीं कि एक में। और सबसे अच्छी बात यह है कि इसे आप तीन के वी में भी लगा सकते हो और मज़ेदार बात यह है कि यदि आप तीन के वी में लगाते हो तो फिर ख़राब होने का टेंशन ख़त्म हो जाएगा। दोस्तों ये कॉमन है, ये एन सी है और ये एन ओ है और ये दोनों पट्टी जो आप देख रहे हो ये टी वन टी टू है। यहाँ से हम लोग करंट देते हैं और मैग्नेट बनती है और ट्रिप करता है। इसका वर्किंग वोल्टेज दोस्तों 12 वोल्ट 2 एम्पियर है। 12 वोल्ट और 2 एम्पियर का ट्रांसफ़र आप इसमें लगाओगे तो ये ऑपरेट करना शुरू कर देगा। आप 3 एम्पियर भी लगा सकते हो क्योंकि कॉइल इसके अंदर जो है बहुत ही हैवी कॉइल है, तो 3 एम्पियर भी ट्रांसफार्मर यदि देते हो तो ये कॉइल इसका ख़राब होने वाला है ही नहीं दोस्तों। और ये देखो इसका जो अंदर का भाग है ये इस तरह से दिख रहा है। ये देखो इसका जो कॉमन और एनसी को जोड़ने वाला जो वायर है कितना हैवी वायर दिया गया है और एक मोटी स्प्रिंग के ज़रिए इससे क्लिक करने के लिए जोड़ा गया है। ये देखो इतनी हैवी स्प्रिंग है और जिसका कनेक्टिंग पॉइंट है, इसका टर्मिनल जो है वही बहुत मोटा है और ये पूरी तरह से तांबे का उपयोग किया गया है, जैसा कि आपको दिख रहा होगा। ये देखो ये वायर कितना हैवी वायर दिया गया है। इसके इस वजह से दोस्तों इसे पाँच के वी आप दस के वी में भी यदि यूज करते हो तो भी कोई दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि दोस्तों ये एक अच्छे ब्रांड के साथ जब आप जाते हो तो सबसे अच्छा बात है कि आपको क्वालिटी बहुत अच्छा मिलता है। दूसरी बात कि 25 एम्पेयर का रिले जो है ये इससे ही बेटर कंपनियां हैं, बट ये काफ़ी अच्छा कॉन्फ़िगरेशन दी है। इसके अंदर बहुत ही अच्छा मेटल का उपयोग किया गया है। ये देखो एन ओ एन सी हो रहा है, यहाँ से कनेक्ट होता है और ये एक स्प्रिंग के ज़रिए होता है दोस्तों। दोस्तों अगर आप चाहते हो कि मैं रिले के ऊपर और भी विस्तृत वीडियो बनाऊं तो आप हमें कमेंट करो, मैं ज़रूर कमेंट करोगे तो मैं ज़रूर वीडियो बना दूंगा। और ये देखो इसका टी वन टी टू जो ब्लू वायर है वो टी वन टी टू है, यहाँ से हम लोग करंट देते हैं और इस कॉइल के जरिए मैग्नेट बनता है दोस्तों और ये ट्रिप कर जाती है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।